नमस्कार दोस्तों तो आज हम जानेंगे कुछ अनोखे फैक्ट्स जो आपके जीवन में बदलाव ला सकता है। तो वीडियो पूरा देखें और हमारे चैनल psychology dective SVR को सब्सक्राइब करें ऐसे और वीडियो देखने के लिए।
psychology कहती है कि अधिकतर महिलाएं शरारती बातें करने वाले पुरुषों के प्यार में जल्दी पड़ जाती है, बिना अपनी सीमाएं जाने। अगर एक अपनी सीमाएं जाने। अगर एक महिला सुंदर होने के बावजूद भी अकेली है तो इसका मतलब है कि उस महिला का मानसिक स्तर बहुत ऊंचा है। एक पुरुष जिंदगी में कभी भी एक स्त्री की योनि के गर्मी को शांत नहीं कर सकता है। जो महिलाएं अपनी नाभि को ढक्कन नहीं रखती हैं, तो ऐसी महिलाएं बहुत ही कामुक और सेक्सनुमा होती है। जब कोई स्त्री आपसे पूछती है कि क्या वह मोटी है, तो आप उसे कुछ भी नहीं बताएं, क्योंकि वह आपसे केवल नहीं शब्द सुनने के लिए ही पूछती है। जो स्त्री जितनी ज्यादा आकर्षक होगी, उनका शरीर उतना ही सेक्सनुमा और कामुक होता है। ऐसी औरत संभोग से बहुत ज्यादा दिलचस्प रखती है। जब लड़कियों को महामारी आती है तो पीछे से संभोग करवाने के लिए जल्दी मान जाती है। को गंभोग करने के लिए महिला की अनुमति चाहिए होती है, किंतु महिलाओं के ऐसा किसी पुरुष के प्रति सोचना ही काफी है। जिस स्त्री का पीछे का हिस्सा बड़ा होता है, वह स्त्री संभोग की लालसा सबसे ज्यादा रखती है। जब भी महिला को संभोग की इच्छा होती है तो उनके स्तन संवेदनशील हो जाते हैं, जिससे उसके शरीर में अन्य क्षेत्र में संवेदनशीलता बढ़ती है। जो महिला कुत्ते की तरह संभोग करवाती है, वह महिला बहुत ही ज्यादा कामुक भी होती है। जब कोई पवित्र स्त्री किसी गैर मर्द के साथ चुंबन या संभोग करती है, तो इसका मतलब वह अपने पति के साथ खुश नहीं है। जब कोई स्त्री संभोग करती है तो वह अपने साथी से बंधा हुआ महसूस करती है। संभोग करते समय स्त्री के योनि अपने मूल आकार से आठ गुना ज्यादा फैल सकती है। अच्छा भोजन अच्छे संभोग की तरह है, जितना अधिक मिलता है आप और उतना अधिक चाहते हो। एक पुरुष का लंबा लिंग स्त्री के योनि की गहराई में जाने से स्त्री को बहुत ज्यादा दर्द देता है। किसी ने सही कहा है, शादी एक जुआ का खेल होता है। जीवन साथी अगर अच्छा हो तो इंसान निखर जाता है और बुरा हो तो बिखर जाता है। औरत दाढ़ी रखने वाले मर्दों की ओर देखते ही आकर्षित हो जाती है, क्योंकि उन्हें लगता है ऐसे मर्द अन्य मर्द से ज्यादा जिम्मेदार होते हैं।
संभोग करते वक्त अगर औरत की योनि से आवाज आने लगे तो इससे महिला की तृप्ति शांत हो जाती है। उन औरतों की निजी अंगों में कसाब उत्पन्न होने लगता है जिस औरत ने काफी समय से संभोग नहीं की है। किसी स्त्री के खुले स्तनों को देखने से वह स्त्री उस पुरुष की ओर जल्दी आकर्षित हो जाती है। प्यार के बिना संभोग और संभोग के बिना प्यार खोखला होता है। संभोग के दौरान पुरुष के लिंग का अगला भाग लाल होना स्त्री के योनि सख्त होने के कारण होता है। महिलाएं यौन संबंध बनाने के लिए आलोचना और शर्मिंदगी से डरती रहती है, इसीलिए पहले खुलकर नहीं कहती है। संभोग करते समय स्त्री लिंग को योनि में डालने से पहले योनि को सहलाती है। स्त्री के साथ कामवासना कहीं बेहतर है, लेकिन तब स्त्री के साथ कोई नहीं रह सकता है। जिस स्त्री के स्तन छोटे होते हैं उसमें उत्तेजना बहुत कम होती है, मोटी स्त्री की अपेक्षा। जो स्त्री संभोग करते समय पेशाब कर देती है तो उनकी योनि क्षीण होती है। संभोग वास्तव में इंसान के लिए सबसे करीबी स्पर्श में से एक होता है। ऐसा माना जाता है कि महिला की योनि की गहराई अलग-अलग होने से संभोग के समय आनंद भी अलग हो समय आनंद भी अलग हो सकता है। हर एक स्त्री की हमेशा यह इच्छा होती है कि संभोग करते समय पुरुष उनको और उनकी योनि को पूरी तरह से संतुष्ट करें। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें।
और ऐसे ही रोचक और मज़ेदार दिमाग तेज कर देने वाले psychology facts जानना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल psychology dective SVR को सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव, जय श्री राम।